आप सब आज से पहले Notebook को जरूर देखे होंगे। तो आज हम लोग क्या करने वाले हैं कि Notebook का Cover Page को बनाना सीखेंगे। तो आप हमारे चैनल पे न्यू है तो हमारे चैनल को अभी subscribe करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको बुक का कवर बनाने के लिए सबसे पहले क्या है करना है कि पेज का जो भी साइज है उसको ए फोर साइज में रहने देना है, ठीक है। एंड अब उसके बाद क्या करना है, अगर आपको पेज का कलर कोई दूसरा कलर में रखना है तो इसके लिए नॉर्मल पेज लेआउट वाले ऑप्शन पे जाना है। एंड पेज लेआउट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपका पेज कलर है। एंड इसके बाद पेज कलर पे क्लिक करने के बाद आपको जो भी पेज का कलर लेना है वो आप पेज का कलर ले लेते हैं। तो कुछ हम लोग इस तरह का पेज का कलर को ले लेते हैं। एंड अब इसके बाद क्या करना है कि अगर आपको इसमें कुछ भी ऐसा अगर चेंजेज आपको चाहिए तो आप चेंजेज कर सकते हैं। तो हम लोग पेज कलर ये ले लिए हैं एंड इसमें थोड़ा सा इफेक्ट हम लोग फील कर देंगे। तो कुछ इस तरह से इफेक्ट जो आ जाएगा। तो इसमें हम लोग टेक्सचर एंड ये जो भी आपको टेक्सचर चाहिए वो टेक्सचर यहाँ से नॉर्मल ले सकते हैं या पैटर्न वाला ले सकते हैं। तो नॉर्मल हम लोग चलिए ये वाला ले लेते हैं। ये पैटर्न कुछ इस तरह से है जो हम लोग का कवर जो पेज का होगा कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। तो ऐसे ओके कर देते। तो देखिए ये हम लोग का जो पेज का जो कवर दिख रहा है ये देखिए कुछ इस तरह से देखने को मिल रहा है, ठीक है। नॉर्मल में ही थोड़ा सा ये डार्क डार्क हो रहा है। अब सबसे पहले क्या है कि आपका जो कॉपी है उस पर आप अपना टाइटल रखेंगे, मतलब आपका कोचिंग संस्थान हो गया या शैक्षणिक संस्थान जो भी आपका है उसका आप टाइटल रखना है। तो टाइटल रखने के लिए क्या करना है कि आपको इंसर्ट वाले ऑप्शन पे जाना है। इंसर्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे नॉर्मल वर्ड आर्ट में आ जाना है। वर्ड आर्ट में आने के बाद आप कोई भी सा फॉन्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी इस पेज के ऊपर हाईलाइट रहे। तो हम लोग ये नॉर्मल फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं एंड इसके बाद आप अपना इसमें कोचिंग का नाम अच्छा से लिख सकते हैं। तो आप आपके बाद हम लोग को इसको एडजस्ट कर लेना है एंड इसके पेज के हिसाब से इसका साइज को हम लोग थोड़ा सा इंक्रीज कर देंगे एंड इसको नाम को हम लोग क्या करेंगे कि सेंटर में कर देंगे, ठीक है। एंड इसका थोड़ा सा हम लोग साइज भी इंक्रीज कर लेते हैं। तो साइज इंक्रीज करने के लिए नॉर्मल सिलेक्ट करें एंड होम वाले पे एंड थोड़ा सा इसका साइज को आप लोग इंक्रीज कर देंगे एंड इसको एडजस्ट कर लेंगे अपने हिसाब से। एंड इसके बाद इसको क्या करना है कि हम लोग को इसको उठा के नॉर्मल सेंटर में इसको ले जाना है, कुछ इस तरह से इसको हम लोग सेंटर कर देंगे। नाम लिखेंगे एंड इसके बाद इसका कलर जो भी है आप इसको कलर को चेंज कर सकते हैं। सिलेक्ट करके फॉर्म में होम वाले ऑप्शन में आना है एंड इसका कलर जो है आप नॉर्मल यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो हम लोग ये कलर कर लेते हैं। एंड अब इसके बाद क्या है कि अब अगर आप अपना कोई भी एड्रेस डालना चाहते हैं तो इसमें नॉर्मल आप अपना एड्रेस डाल सकते हैं। तो और एड्रेस डालने के लिए क्या है, इंसर्ट वाले ऑप्शन पे जाना है एंड इसके बाद आप कोई भी एक शेप ले सकते हैं। तो हम लोग टेक्स्ट बॉक्स ले लें एंड इसमें क्या है कि नॉर्मल इसको ड्रॉ करके कुछ इस तरह से इसको ऐसे ड्रॉ करके इसमें हम लोग अपना एड्रेस को लिख लेंगे। तो हम लोग चलिए अपना एड्रेस को लिख लेते हैं। क्या है कि इसका साइज को थोड़ा हम लोग क्या कर देंगे कि थोड़ा सा साइज इसका इंक्रीज कर देंगे, कुछ इस तरह से इसको इंक्रीज कर देंगे। एंड ये जो आपके सामने जो ये ग्रामर एरर है इसको राइट क्लिक करके इसको हम लोग इग्नोर कर देंगे या कुछ इस तरह से कर देने के बाद ये क्या है कि आपका ग्रामर एरर जो है हट जाएगा। एंड अब इसके बाद क्या है कि इसका थोड़ा सा साइज हम लोग ऐसे करके एंड इसका साइज को थोड़ा सा और इंक्रीज कर देंगे जो हम लोग को हेडिंग से मिलता जुलता होना चाहिए। एंड अब इसके बाद क्या है कि नॉर्मल इसका आउटलाइन को हम लोग क्या करना है, फॉर्मेट वाले ऑप्शन से इसका आउटलाइन को no outline and shape fill को हम लोग को क्या कर देना है, नो फिल, ठीक है, कुछ इस तरह से इसको कर देना है। एंड इसके बाद इसको हम लोग क्या करना है कि एडजस्ट करा देना, जस्ट इसके नीचे में हमको कुछ इस तरह से एडजस्ट करा देना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो हेडिंग है कुछ इस तरह से रेडी हो चुका है। अब इसके नीचे अगर आपको कोई एड्रेस डालना है या आप अपना नाम डालना है, कोई भी चीज़ अगर डालना है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो नॉर्मल हम लोग यहाँ पे कुछ भी नहीं डालते हैं, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। अब हम लोग बीच के पेज के सेंटर में बात करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे कोई फोटो वगैरह देना चाहते हैं, अपना लोगो देना चाहते हैं तो लोगो डाल सकते हैं, या आप नॉर्मल अगर अपने जो भी आप पिक्चर इसमें देना चाहें तो वो पिक्चर दे सकते हैं। तो हम लोग चलिए एक पिक्चर ले लेते हैं। तो ये पिक्चर जो है नीचे हम लोग को नहीं आ रहा है, ये पिक्चर जो है आप क्या कर रहे हैं कि इसको पिक्चर को नीचे हम लोग नहीं ला पा रहे हैं। तो इसके लिए क्या करना है कि आपको राइट क्लिक करना है एंड इसके बाद आपको कहाँ जाना है, टेक्स्ट रैपिंग वाले ऑप्शन पे, रैप टेक्स्ट पे ऑप्शन पे जाना है एंड इसके बाद आपको क्या करना है, इन फ्रंट टेक्स्ट कर देना है। इसके बाद क्या है कि आप इस फोटो को जहां भी ले जाना चाहो आप अपनी इच्छा से फोटो को ड्रॉ करके ले जा सकते हो, ठीक है। तो आप इस तरह से इसको ले जा सकते हैं एंड इसके बाद हम लोग इसको अब एडजस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हम लोग इसको ले आते हैं एंड इसको एडजस्ट कर लेते हैं। तो हम लोग क्या करना है कि इसका जो भी बैकग्राउंड है इसको हम लोग को बैकग्राउंड को थोड़ा सा कट कर देना है, कुछ इस तरह से इसको हम लोग कट कर लेंगे। इस तरह से देखने को मिल रहा। तो और हम लोग अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप यूनिक क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप नेम का सेक्शन डाल सकते हैं, जैसे कि नेम का डिटेल्स पूछ सकते हैं। इससे क्या है कि आपका बुक का कवर जो है काफ़ी कूल नज़र आएगा। तो इसके लिए नॉर्मल क्या करना है कि हम लोग को एक टेक्स्ट बॉक्स ले लेना है एंड टेक्स्ट बॉक्स में हम लोग को क्या करना है, कुछ ऐसा ड्रॉ कर लेना है एंड अब इसके बाद क्या है कि नेम दे देना है।
इंडेक्स बना सकते हैं। तो इसमें क्या करना है कि सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं नेम एंड नेम के बाद क्या करना है कि हम लोग को खाली स्थान देना है जिसमें कैंडिडेट अपना जो भी इंफॉर्मेशन हो उसको भर सके। तो नॉर्मल यहाँ से हम लोग इसको क्या करना है कि खाली स्थान को छोड़ देना है। तो खाली स्थान छोड़ने के लिए केवल आप माइनस बटन को दबाए रखें, ये ऑटोमेटिक जो है फिल हो जाएगा। जस्ट आपको नीचे में क्या करना है, स्टैंडर्ड वगैरह का आपको देना है। तो स्टैंडर्ड वगैरह के नीचे क्या करना है कि आप नॉर्मल से यहाँ standard and division and roll number ये सब जो भी आप डिटेल्स है जो पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं एस टी डी एंड इसके लिए भी आप खाली स्थान को छोड़ सकते हैं। एंड उसके बाद क्या करना है कि आपको डिवीजन आप पूछ सकते हैं एंड फिर इसके लिए आप यहाँ पे खाली स्थान को छोड़ दें। तो आप यहाँ से रोल नंबर का सेक्शन को डाल सकते हैं एंड इसके बाद फिर से आपको यहाँ पे खाली स्थान को छोड़ देना, कुछ इस तरह से इसको आपको खाली स्थान को छोड़ देना है। एंड अब इसके बाद क्या करना है कि आपको नॉर्मल यहाँ पे अब नीचे आ जाना है एंड नीचे आने के बाद आपको क्या करना है, सब्जेक्ट का सेक्शन आप दे सकते हैं। एंड इसके बाद इसको भी आपको क्या करना है कि खाली स्थान को कुछ इस तरह से दे देना है। थोड़ा सा साइज हम लोग इंक्रीज कर लेंगे, कुछ इस तरह से इसका साइज को इंक्रीज कर लेंगे, जिससे क्या है कि आपको देखने में थोड़ा सा आसानी हो। तो ये देख सकते हैं कि हम लोग का बुक का जो कवर है कुछ इस तरह से रेडी हो रहा है। एंड इसका क्या है कि थोड़ा हम लोग साइज को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे एंड एडजस्ट कर लेंगे, कुछ इस तरह से ऐसे कर लेना है। तो ये देख सकते हैं कि हम लोग का बुक का कवर कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इसको थोड़ा सा हम लोग नीचे कर लेते हैं कि और ये हम लोग को अच्छा देखने में लगे, कुछ इस तरह से इसको हम लोग अरेंज कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं कि हम लोग का ऐसे बन गया। अब इसके बाद अगर आपको नीचे में कुछ लिखना है या कुछ आपको ऐसा इन्फॉर्मेशन छोड़ना है तो आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन छोड़ सकते हैं। एंड इसका थोड़ा सा साइज हम लोग और इंक्रीज कर लेते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से इसको कर लेंगे। एंड इसके बाद इसको थोड़ा सा हम लोग क्या करना है कि एडजस्ट कर लेना, कुछ इस तरह से इसको एडजस्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरह से हम लोग इसको क्या करना है कि एडजस्ट कर लेना है।
है हम लोग को थोड़ा मोटा कर देना है। तो आउटलाइन मोटा करने के लिए क्या है कि नॉर्मल आप फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें एंड आउटलाइन पे क्या करना है कि इसका वेजेट्स को थोड़ा हम लोग क्या करना है कि मोटा कर देना, कुछ इस तरह से इसको कर देना। तो ये हम लोग को देखने में थोड़ा सा अच्छा एंड कूल नजर आएगा। एंड इसका जो है कुछ इस तरह से हम लोग कोई भी अप्लाई कर देंगे, जैसे कि देखने में हम लोग को अच्छा लगेगा। तो ये देख सकते हैं कि हम लोग का ये जो इंडेक्स है कुछ ऐसा रेडी हो चुका है। एंड अब इसके बाद क्या करना है कि नॉर्मल अगर आपको कुछ नीचे में लिखना है, जैसे कि आपको एड्रेस या कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन आपको देना है, तो हम लोग इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे सकते हैं। तो नॉर्मल हम लोग कोई भी छोटा सा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो नॉर्मल ऐसे एक ड्रॉ करना है एंड इसके बाद आपको इसमें क्या करना है कि लिख देना है। तो हम लोग नॉर्मल लिख लेते हैं डायरेक्टर का नाम एंड इसका इस बाद इसका मोबाइल नंबर हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं।